इस वीडियो को आपने क्लिक किया है, इसका मतलब ये है कि आप उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती और जूनियर शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं। निश्चित रूप से अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं वाकई में तो आपको इस वीडियो को देखना चाहिए। रही बात ये जो थंबनेल पे लिखा है कि यूपी सुपर टेट 2024 बड़ी खुशखबरी जल्द ही आ रही है शिक्षक भर्ती, ये सिर्फ इसलिए लिखा गया है ताकि सही चीज़ें आप तक पहुँचें और अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचें। ये क्लिकबेट है, इसको कहा जाता है यूट्यूब की कम्युनिटी में कि ये क्लिकबेट थंबनेल है ताकि आप इसको देखें वीडियो को। अब आप में से बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे कि व्यूज़ के लिए ऐसा थंबनेल बनाते हैं। आपकी इच्छा है, आप उसके लिए स्वतंत्र हैं, जो भी सोचना है सोच सकते हैं। ये एक वीडियो रहेगा अलग टाइप का, मोटिवेशन मिलेगा आपको। और यहाँ से काफ़ी लोग, सबका तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोग इस वीडियो को देखने के बाद काफ़ी मोटिवेटेड फील करेंगे, इसकी गारंटी है। कुछ यहाँ पर टिप्स और ट्रिक्स भी आपको बताएंगे, साथ ही साथ कैसे आपको सफल रणनीति के तहत नौकरी मिलनी है, जॉब लेनी है, उसकी भी हम बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर सबसे बड़ा जो सवाल है वो ये कि कब आएगी भर्ती, कब आएगी भर्ती, इस प्रश्न का उत्तर आपको ब्रह्मांड में किसी के पास नहीं है कि उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती कब आएगी। अगर कोई कह भी दे कि भर्ती आएगी तो आपको यकीन नहीं होगा, क्योंकि तब आपको लगेगा कि सामने वाला अपना कोर्स बेचने के चक्कर में ऐसा कर रहा है, और काफ़ी लोग ऐसा कर भी रहे हैं, इस वजह से आपको लगेगा। देखिए, अब ऐसा हमने क्यों कहा कि ये किसी को नहीं पता है, क्योंकि ऐसा अनुमान अभी तक लगाया जा रहा था कि 2022 का चुनाव है और वैकेंसी आएगी, बट 2022 में नहीं आई, जबकि 70,000 पदों पर उस समय के जो शिक्षा मंत्री थे सतीश चंद्र द्विवेदी, उन्होंने एक संक्षिप्त नोटिस भी जारी कर दिया था, लेकिन भर्ती नहीं आई। अब 22 के बाद आपका चुनाव आने वाला है 24, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो स्थिति है उसके हिसाब से चुनाव का इस बड़ी इस भर्ती पर कोई ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला नहीं है और इसी को लेकर के कहीं ना कहीं आयोग को लटकाया जा रहा है। अब इस वीडियो का बनाने का मकसद क्या है, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने हाल ही में दो मौके मिले, दो बड़े मौके मिले, मतलब एकदम से बहुत सारे लोगों के लाइफ में ये अचानक से परिवर्तन आया होगा, उनको पता भी नहीं होगा कि हाँ ऐसा कुछ होने वाला है, और मुश्किल से 3-4 महीने में उनकी जॉब लग गई। बिहार में लगातार दो बड़ी वैकेंसी आई, ठीक है, एक लाख एक एक लाख करके तो बड़ी वैकेंसी आई, प्राइमरी की भी आई, जूनियर की भी आई, टीजीटी पीजीटी की भी आई। तो कोई ये नहीं कह सकता कि हम बीएड थे, बीएड प्राथमिक से बाहर हो गया था, या कुछ भी आप बहाना नहीं बना सकते, आपको मौके मिले हैं। अब यहाँ पर कुछ कैटेगरी के लोग होंगे, यहाँ पर हमने बांटा है उनको। वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी आपको मोटिवेशन मिलेगा, वरना आप स्किप कर दीजिएगा, टाइम नहीं है तो वीडियो को स्किप कर दीजिए।
हम आपसे नहीं कहेंगे कि आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो, आपकी मर्जी है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे होंगे जो बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हुए होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे जो शामिल नहीं हुए, कुछ लोग ऐसे होंगे जिन लोगों ने फॉर्म ही नहीं भरा होगा, उनके मन में ये चल रहा होगा अरे बिहार में कौन जाएगा, इतना पिछड़ा इलाका है वगैरह वगैरह, सेफ्टी नहीं है, बहुत बदनाम है, इस टाइप से। कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको फैमिली सपोर्ट नहीं मिला होगा, जैसे फीमेल लेडीज़, और उनके हस्बैंड ने सपोर्ट नहीं किया या उनके हस्बैंड कहीं जॉब कर रहे थे तो वो सोचे कि अगर हम इनको पेपर दिलाने जाएंगे, अगर हो भी जाता है तो हम कैसे मैनेज करेंगे, हमको अपनी जॉब छोड़नी पड़ेगी, इस प्रकार से। कुछ लोग बिजनेस कर रहे होंगे, उन्होंने अपनी वाइफ को मना किया होगा फॉर्म भरने के लिए, कुछ ऐसे लोग रहे होंगे, है ना। तो और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो परीक्षा में तो शामिल हुए, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, कुछ नंबरों से रुक गया पिछली भर्ती में भी और इस भर्ती में। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने पहली भर्ती में तो फॉर्म नहीं भरा, लेकिन जब उनके रिश्तेदार, उनके अगल-बगल के लोग यूट्यूब पे जब देखने लगे कि भाई चयन हो गया है, हो गया है, तो जो दूसरी फेज की शिक्षक भर्ती आई उसमें फॉर्म भर दिया लेकिन नहीं हुआ। ऐसे भी लोग होंगे। अब करना क्या है इस पर हम भी बात करेंगे। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास सीटेट पेपर वन पास नहीं होगा तो वो आ, पेपर वन के लिए यानी प्राइमरी के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। कुछ लोगों के पास पेपर टू नहीं होगा, ठीक है। कुछ लोगों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा होगा। सभी लोगों की बात हमने की है इस वीडियो में, क्या करना है वो भी हम आपको बताएंगे। देखिए, जिनको बिहार शिक्षक भर्ती में जो लोग शामिल हुए हैं और उनका हुआ नहीं है किसी भी कारण से, तो उनको क्या करना है, और जिन जिन्होंने फॉर्म भरा था पेपर देने नहीं आ पाए उनको क्या करना है। देखिए, एक सीधी सी बात है कि अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, चाहे वो वन टू फाइव में आपने फॉर्म फिल किया हो, चाहे सिक्स टू एट में फॉर्म फिल किया हो, आपको आपकी जो डिग्री है, आपकी जो परीक्षा है, उसकी वैल्यू तभी होगी जब आपको नौकरी मिल जाएगी। भले ही आपका एक नंबर से रुक गया हो, लोग तो यही कहेंगे कि हुआ नहीं उनका, ये नहीं कहेंगे कि एक नंबर से रुक गया है, पढ़ते बहुत थे लेकिन हुआ नहीं, यही कहा जाएगा। अब हम इसका संबंध यूपी सुपर टेट से कैसे जोड़ रहे हैं। मान लीजिए कि ये आपका सुपर टेट का एग्ज़ाम होता, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि ये आपका सुपर टेट उत्तर प्रदेश में ये भर्ती आई होती और इतनी तेज़ी से कार्य होता, एग्जाम्पल के लिए कुछ देर के लिए आप मान लीजिए, आपको भी पता है कि उत्तर प्रदेश में इतनी जल्दी कुछ नहीं होने वाला, लेकिन कुछ देर के लिए मान लीजिए तो, और आपका नहीं होता फिर क्या था, फिर तो आपके पास ये आखिरी चांस था, आपने वो गंवा दिया। फील करिए ज़रा इस चीज़ को कि आपने यूपी सुपर टेट की परीक्षा दी थी, वैकेंसी आई थी, लेकिन आपका हुआ नहीं, कैसा फील होगा आप। अब करना क्या है, देखिए आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आप ये मान लिए कि सुपर टेट की वैकेंसी आई थी, आपका नहीं हुआ, इसका मतलब अब इतनी जल्दी वैकेंसी नहीं आने वाली, दूसरा चांस नहीं है आपके पास, है ना। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो ये सोच रहे होंगे अरे क्या करना, बिहार कौन जाएगा इतनी दूर, ठीक है। तो उनको बता दें, हज़ारों लोग यहाँ पर जॉब कर रहे हैं, कोई किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं है। हमने भी इस चीज़ को बहुत ही करीब से देखा है, काउंसलिंग से लेकर के ट्रेनिंग, कई लोगों से भेंट हुई, ठीक है, हमने भी बिहार घूमा है रिसेंटली, बट ऐसा कहीं पर भी नहीं मिला कि आपको सिक्योरिटी सिक्योरिटी पर्पज़ से कहीं पर आपको अनसेफ फील हो, आपको लगे कि आप सेफ नहीं हैं। हाँ, कुछ एक आध घटनाएँ हुई हैं कुछ लोगों के साथ, जैसे कुछ लोग काउंसलिंग के समय थे, एक लोगों का एक्सीडेंट हो गया, एक दो लोग और थे जो पेपर देने आए, रोड एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो गई, वो एक अलग केस है, ठीक है, वो कहीं भी हो सकता है, वो बिहार में नहीं यूपी में भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, ऑल इंडिया, आप कहीं भी रोड पे अगर आप चल रहे हैं तो कहीं भी कुछ भी हो सकता है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, आपने ये मान लिया कि सुपर टेट की वैकेंसी आई थी, आपका नहीं हुआ, तो इसका मतलब है आपके पास कोई चांस नहीं। अब ज़रा ये मान करके देखिए कि ये जो पेपर हुआ था उसमें आपने कहाँ पर चूक की है। सबसे पहले ये एनालिसिस कीजिए, जो लोग पेपर दे करके आए हैं, एक दो नंबर से रुका है तो कौन सा सब्जेक्ट वीक है, क्या उन्होंने गलती की है। अब कहेंगे आपके टाइम कम था, तो टाइम जितना सबके पास था उतना आपके पास था, ऐसा तो है नहीं कि आपके पास अलग से टाइम था। हाँ, कुछ लोग वर्किंग होंगे, जॉब कर रहे होंगे, उनकी अलग बात है, वो उनका पर्सनल कह सकते हैं कि एक प्रॉब्लम है। अब यहाँ पर जिन लोगों ने पेपर दिया है और जिन लोगों ने पेपर नहीं दिया है या फॉर्म फिल कर दिए थे, पेपर देने कुछ कारणों से नहीं जा पाए, क्या करना है उनको, देखिए बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर सारे पेपर और उनकी फाइनल आंसर की अपलोड हो गई है। अगर आप डीएलएड किए हैं या प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, पिछला वाला जो टीआरई वन का पेपर हुआ था वो डाउनलोड करिए और जो पेपर टू हुआ था वो डाउनलोड करिए। और आसपास अगर कोई साइबर का साइबर कैफ़े है सॉरी, और कम पैसे में अगर वो फोटोकॉपी करता है तो उस पेपर का एक बार प्रिंट आउट निकलवा लीजिए। और गूगल से या कहीं से भी ए बी सी डी पाँच, हाँ गूगल से क्यों, वेबसाइट पर ही आपको बी पी एस सी की ओ एम आर सीट मिल जाएगी, उसका भी ज़रा एक प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा। जिन लोगों ने पेपर दिया नहीं है उनके लिए है, पेपर तो आपको मिल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट से और उसकी फाइनल आंसर की भी मिल जाएगी और आपको ओ एम आर सीट की भी कॉपी मिल जाएगी। तो इसका प्रिंट आउट करके, ठीक है, बंद कमरा करके और पेपर को हल करिए। टाइम सेट कर लीजिए कि हमें जो भी टाइम था पिछली भर्ती में टाइम, इस भर्ती में कुछ टाइम का शायद अंतर था, जिस टाइम आपके पेपर में लिखा होगा कि कितने घंटे में आपको पेपर करना है, ज़रा आप उस पेपर को हल करिए। खासकर पीआरटी की अगर हम बात करें तो वन टू फाइव वाला जो जनरल वाला था, लैंग्वेज वाला आप कर ले जाएंगे, जनरल वाला जो क्वेश्चन था ज़रा आप उसको हल करिए और देखिए आपका कितना स्कोर बन रहा है। जो लोग पेपर देने नहीं गए थे, अभी आपने कुछ क्वेश्चंस हो सकता है कहीं ना कहीं देख लिए हों, लेकिन एक बार आप बंद कमरे में उस पेपर को हल करिए। बंद कमरे का मतलब ये है कि टाइम भी आपको देखना है कि उस दो या ढाई घंटे में कितना आप कर रहे हैं। तुरंत आप फाइनल आंसर की से चेक कर लेंगे, उसमें ऐसा तो कुछ है नहीं।
फिर आप देखिएगा आप कितने पानी में हैं, कितनी तैयारी आपकी हो चुकी है। मान लीजिए कि वही आपका सुपर टेट का पेपर है, तो आप क्या सिलेक्शन पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं? अगर सिलेक्शन आपका हो रहा है, अब आप सोचेंगे कैसे पता चलेगा कि मेरा हो जाएगा, तो कट ऑफ जो है आप ये मान करके चलिएगा आने वाली जो भी परीक्षाएँ होंगी, ठीक है, आप इसी कट ऑफ से अंदाज़ा लगा लीजिए जो कट ऑफ अभी आई है, वरना जब भी आपका पेपर होगा ये मान करके चलिएगा कि अगर 120 क्वेश्चन का पेपर है तो 100 नंबर से अगर आपका कम आ रहा है, किसी भी हालत में आपका सिलेक्शन नहीं होगा। 150 नंबर का क्वेश्चन पेपर है, जैसा कि यूपी सुपर टेट में होता है, आपका नंबर अगर 120 आ रहा है, इस 120 आ रहा तब आप उम्मीद कर सकते हैं। 120 से अगर कम आ रहा है तो आप अभी बहुत तैयारी करने की आवश्यकता है। तो आप इन पेपर से सीख सकते हैं। आयोग के द्वारा बनाए गए पेपर हैं, ठीक है, बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बनाए गए पेपर हैं। आपका जो आयोग बनेगा उत्तर प्रदेश में नया शिक्षा सेवा चयन आयोग, उसका भी पेपर कुछ इससे हल्का नहीं आएगा। तो आप लोग जिनका नहीं हुआ है वो अपनी कमजोरी को पता करें कि किन कारणों से उनका नहीं हुआ है। हालांकि अभी कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनका डेट ऑफ बर्थ की वजह से रुक गया, नंबर था बराबर लेकिन कट ऑफ भी बराबर थी, लेकिन डेट ऑफ बर्थ का जो इशू था उसकी वजह से रुक गया, तो उनका एक तरीके से कहीं ना कहीं तैयारी में कमी रह गई थी, है ना, एक दो नंबर की, तभी तो आपका रुका है। यहाँ पर आप ये भी दोष दे सकते हैं कि हमारे, हमारा भाग्य खराब था, हमारी किस्मत खराब थी, तभी डेट ऑफ बर्थ की वजह से नहीं हुआ। सिंपली आपको एक काम करना है, वन टू फाइव के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तब भी, सिक्स टू एट के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तब भी, या T G T P G T के लिए। पेपर दो दो बार हो चुके हैं सारे, दोनों पेपर को आप निश्चित टाइम में हल कीजिए, देखिए आपकी गलती कहाँ है, कहाँ पर आप गलत कर रहे हैं, कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है, और उससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ये मान करके चलिएगा कि वही आपका ओरिजिनल पेपर है और आप यूपी सुपर टेट की परीक्षा में बैठे हुए हैं। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य बस इतना था कि अगर आप इंतज़ार कर रहे हैं भर्ती कब आएगी कब आएगी, तो इंतज़ार करना कोई ख़राब बात नहीं है, हम समझ सकते हैं आपकी पीड़ा, लेकिन अंतिम मौका होगा जब भी आएगी, तो क्या आपकी तैयारी है इतनी? क्या आपकी अभी से तैयारी है इतनी? अगर नहीं है तो तैयारी करते रहिए। हम ये नहीं कह रहे आप हमारा नोट्स लीजिए, कोर्स लीजिए, कुछ भी मत लीजिए, जहाँ से भी आपको बेहतर कंटेंट फ्री में मिल रहा है उसका आप लाभ लेकर के अपनी तैयारी करिए। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं तो इसको लेकर के तो हम कुछ नहीं कर सकते, आपके पास जो भी विकल्प खुले उनके लिए आप प्रयास करिए। सीटेट अगर पास नहीं थे तो अभी जनवरी वाला अगर आपने फॉर्म फिल किया है पास करिए, आगे आपके पास अवसर होंगे। डी ट्रिपल एस बी यानी दिल्ली में स्कूलों में T G T, P G T, P R T की वैकेंसी बहुत जल्द देखने को मिल सकती है। कुछ ऐसी कॉमन चीज़ें होती हैं, हम हर बार कहते हैं, जो लगभग सभी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। लगभग साइंस हो गया बेसिक, और एसएसटी के तीनों पार्ट हो गए, लैंग्वेज हो गया, हर परीक्षा में पूछा जाना है, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया। तो जितना भी आपके पास समय बचा है उसमें आप मेहनत करिए। भर्ती कब आएगी? 2024 के लास्ट तक हम उम्मीद कर सकते हैं, ठीक है, कि इसका पेपर होगा, यानी अभी यूपी टेट होगा मार्च अप्रैल तक, और उसके बाद ही हम उम्मीद कर, कर सकते हैं कब आएगी। तो इस वीडियो का बनाने का मकसद आप समझ गए होंगे, बस इतना कि आप सेल्फ असेसमेंट करें, पेपर को डाउनलोड करें, फाइनल आंसर की डाउनलोड करें, ओ एम आर सी डाउनलोड करें और हल करें और देखें। सिक्स टू एट के लिए अगर आप अगर हैं एलिजिबल, नहीं हो पाया, ठीक है, तो सिक्स टू एट का पेपर डाउनलोड करें। हम तो कह रहे हैं सारे पेपर डाउनलोड कर लें, जो जनरल वाले हैं वन टू फाइव का, और जो जनरल पेपर हुआ, हम ये नहीं कह रहे कि आप सभी लैंग्वेज के पेपर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है, जो आपका सब्जेक्ट है टी जी टी पी जी टी में उसका पेपर डाउनलोड करिए और हल करिए। इतना काम आप करिए। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो नीचे कमेंट में दो शब्द जरूर लिखिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जो लोग थोड़ा सा डीमोटिवेट हो रहे हैं कि नहीं हुआ है उनके लिए।